Hello friends, welcome back to the channel, स्वागत है आपका मेरे चैनल में क्या हमें ओर्लाइन शॉपिंग करना चाहिए? हाँ या ना? अगर करना चाहिए, तो क्या हमें सही प्रोड़क्स मिलते हैं हर बार? क्या आपने भी कभी धोगा खाया है? और कुछ और किया हो और आया हो कुछ और? क्या इस तईके का मिसमैच आप लोग के साथ भी हुआ है? आपका तो मुझे पता नहीं, पर मेरे साथ तो जरूर हुआ है पिछले दो या रहाई साल से हाई चीजे हम ओनलाइन ही खरीते हैं चाहे वो हमारी ग्रॉसरी हो, चाहे वो हमारा फूड हो, चाहे वो वेज़ेटेबल हो, चाहे वो कपरे हो, चाहे वो एलेक्ट्रोनिक्स आइटम हो है चीज हम ओनलाइन खरीते हैं और कई बार ऐसा होता है कि उसमें से कुछ समान तो हमें हमारे कॉर्डिंग मिल जाते हैं कभी बार ऐसा होता है कि हम उसे रिप्लेस करते हैं और कई बार वो भी नहीं हो पाता है तो चलिए मैं वीडियो की शुरुवात करती हूँ मैंने अपने लिविंग रूम के लिए सोफा कम बैट खरीदा ऑनलाइन एमजन से पर इसकी प्रॉब्लम ये है कि जो प्रॉडक्ट मैंने ऑनलाइन देखा था जो चीज और डिजाइन मैंने ऑनलाइन देखा था वो ओर्डर किया और एक्जक्ली वो आइटम मुझे नहीं मिला मैंने ओर्डर जब किया था तो ब्रेज कलर किया था एक्जक्ली सेम कलर जो मेरे दूसरे साइट सोफा है उसका जो है कलर है वही same color पर जब मुझे item मिला तो मुझे यह मिला white color का और साथ में इसमें return का option नहीं था only replacement का option था तो जब मैंने replacement के लिए डाला तो again मुझे same color ही return होकर आया तो उसके कारण फिर मुझे अगेन इसके उपर cover डालना परा क्योंकि white color होने कारण बहुत जादा गंदा होता है के अलावा जो मेरा sofa come bed उसका एक और problem था कि उसका जो quality और material था वो इतना अच्छा नहीं था जितना अच्छा review में कहा गया था आजकर इस type के moon lights बहुत यूज होते हैं लोग अपने bedroom के लिए बच्चों के पढ़ने के लिए यूज करते हैं इसे मैंने around 600 something या 700 रुपीज में ख़ईदा था और ये एक महीने भी मैंने इसे proper यूज नहीं किया और इसका जो battery backup है वो खराब हो गया जब मैं light को चार्ज पर लगा के रखती हूँ तब तो इसके lights on हो जाते हैं पर जैसे ही मैं इसका जो charger है वो निकाल देती हूँ तो light off हो जाता है इसका जो battery है वो चार्ज नहीं होता है तो जब कभी मुझे use करना होता है तो इसको मैं इसी तरीके से use करती हूँ चार्ज पर लगा के तो इसकी जो battery है within one month खराब हो गई और जो मैं यहाँ पर भी tap कर रही हूँ तो यहाँ पर यह switch है on off करने का पर यह switch काम नहीं करता है क्योंकि battery इसकी चार्ज ही नहीं होई तो battery के थूँ यह switch on off होता है next item जिसे मैंने amazon से खरीदा था और वो भी again खराब हो गया और उसकी भी problem यहीं है कि उसका जो battery है वो खराब हो चुका है इसे खरीदे हुए कर्यों मुझे डेल सार हो गए है और यह है मेरा saving करने वाला trimmer यह मैंने अपने husband के लिए खरीदा था और इसकी भी यही problem है कि battery जो है अब यह नहीं काम करता है जब मैं इसे charge में लगाती हूँ उसके बाद ही मेरे husband इसे use कर पाते है और एक बार जब हम इसे charge में लगा दे और यह सोचे कि यह charge हो गया होगा तो यह charge नहीं होता है तो इसकी जो warranty थी वो एक साल की ही थी तो warranty भी expire हो चुका है अब मैं move करती हूँ मेरे next item की तरफ और जो मैं next item है वो है cushion cover मैंने amazon से set of five यह white color का cushion cover order किया और order करने के बाद मैंने देखा नहीं कि इसकी size में ऐसा difference भी हो सकता है क्योंकि मुझे इसके बारे में कोई idea नहीं था तो जब मैंने इसे अपने cushion में डाला तो इस तरीके से इसमें difference आया तीनो ही size different different है जो मेरा beach वाला cushion cover है वो छोटा है और जो दोनों side के हैं वो चोड़े चोड़े size में है तो इसी तरीके से इनमे stitching में भी उतनी finishing नहीं है और material भी उतना अच्छा नहीं है साथी साथ size में भी issue है तो अब जब कभी मैं cushion cover लेती हूँ तो सबसे पहले मैं यहीं check करती हूँ अगर की कुछ size ठीक है की नहीं है हम मेंसे बहुत लोग iron वगेरा हम online ही खरीते हैं और यह जो iron है मैंने कोई local company का नहीं खरीदा यह मैंने खरीदा हैवल्स का इसमें जो है problem यह है कि इसका जो यह button है जिसमें से हम decide करते हैं कपड़े का silk लेना है cotton लेना है यह निकल के बाहर आ गया फिर जब मैंने customer केर को complain किया कि मेरा यह iron है और इसे एक साल भी नहीं हुए है इसका जो उपर का जो round करने वाला है close का selection करने वाला है वो खराब हो गया है तो उन्होंने एक person को मेरे घर पे भेजा और वो जो person था उसने मुझसे पहले इस product का bill मांगा तो जो मेरे पास bill था वो color this color हो गया था क्योंकि वो printed होता है black color का तो उसका color fade हो गया था वो जो person था उसने मुझे बोला कि मैडम इसका bill दिखाए तो ही मैं इसका जो repairing का fee है वो नहीं लूगा मैंने कहा bill तो मिल नहीं रहा है में पास सिफ warranty card है तो जो warranty card है उसके होने के बाबजूद उस person ने इसको repair करने में मुझसे around 300 to 400 रूपीज चार्ज किया warranty card की कोई value नहीं हुई value हो रही थी यहां पर product के bill की तो warranty card पर सब कुछ लिखावा था date था purchase date था warranty का जो एक serial number होता है वो भी था फिर भी इस product का जो repairing था उसका charge मुझे pay करना परा अब मैं move करती हूँ मेरे six item की तरफ और जो जो six item है again electronic item है electronic items के return की option नहीं होती है सिर्फ replacement का option होता है और जो हम replacement कर भी लेते हैं तो वो सही चीज नहीं आती है और कभी कभी तो वो भी possible नहीं होता है क्योंकि जो replacement का window period होता है वो seven days का होता है अगर उस seven days में हमने notice नहीं कि या तो हमें again उसे somehow manage करकर के ही use करना पड़ता है यह online खरी रहा था Bluetooth, earphone तो इसकी problem again वही है कि जब इसे मैं charge करती हूँ तो उसके बाद long time तक इसका जो battery backup है वो नहीं चलता है बहुत जल्दी यह drain हो जाता है और मुझे बार-बार इसे charge पे लगाना पड़ता है तो अब ब Amazon से washing machine के लिए cover खरीदा और वो जो cover है उसको खरीदने के time पे मैंने particular washing machine का जो feature था size वो उसमें डालके ही वो cover खरीदा था और इसके description में भी यही लिखा था कि इस type के washing machine के लिए ही यह cover है पर जब cover मुझे deliver हुआ और मैंने उसे अपने washing machine में डाला तो इसका जो size था वो मे washing machine के coding बहुत ज्यादा धीला है जब हम पूरा chain लगा देते हैं उसके बाद भी इतना ज्यादा lose है कि बहुत देखने मजीब सा लगता है पूरा washing machine cover में डूबा सा लगता है और बिलकुल देखने मच्छा नहीं लगता बिलकुल अजीब सा लुक दिखता है तो इसे मैं ज् करती हूं मेरे last item की तरफ और जो last item है वो है मेरा carpet मैंने अपने bedroom के लिए एक carpet खरीदा तो यह जो carpet है उसका भी यही problem है कि इसका जो cutting किया हुआ है वो सही धंग से cutting नहीं किया हुआ है इसका जो design है वो सही धंग से नहीं है एक तरफ से ज्यादा cut है और एक तरफ से कम है त तरीके का जो carpet आता है वो करीब 800 700 और 900 के करीब आता है तो यह चीज़ का ध्यान रहे कि इसका जो design है carpet का जो cutting है वो सही रहे आपको इसी rate में इस तरह के carpet market में भी मिल जाएंगे और साथ में आपको design भी सही मिलेगा और जो cutting है वो भी सही मिलेगा तो कभी भी online try करने से पह कहीं समाप्ट करती हूँ और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो थोरा सा भी useful लगा हो तो मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें अगर आप में चैनल को पहले बार देख रहे हैं और वीडियो पसंद आए तो उसे like जरू करें इसी के साथ मैं इस वीडियो के लिए बाई